हेलो एवरीवन, वेलकॉम अगेनी लन्वरे देतीमन, सरकारी सिक्षक भरती का एक नया विग्यापन जारी हुआ है, 1065 पदों पर वेकेंसी आई है, परमानेंट पोस्ट रहने वाली है, सैलरी यहाँ पर 65,000 आप लोगों को दी जाएगी, सबी सब्जेक्ट की वेकेंसी निक सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दू, ओपनिंग डेट जो है, स्टार्ट हुए है, यह 11 सितमबर से, ठीक है, अप्लिकेशन फोर्म स्टार्ट हो चुके है, 11 सितमबर से, नेक्स्ट जो है, क्लोजिंग डेट रहेगा 13 अक्टूबर, तो आज से ही जो है, अप्लिकेशन स्टार्ट हो गए है, और 13 अक्टूबर तक जो है, यह चलने वाले है, तो समय से पहले आप लोग एप्लिकेशन कर दें, बाकी यहां पर विकैंसी पोजिशन, कौन-कौन से सब्जेक्ट की विकैंसी है, तो मैंने आप लोगों को भी बताया है, कि नेम आप सब्जेक्ट य दिखाई आपको दे रहे है, 146 पोस्ट जो है, यहां पर एकोनोमिक्स के है, ठीक है, नेक्स्ट जो है, यहां पर बाटनी के 51 है, कैमिस्ट्री के 75 है, इंग्लिस के आप देखें, यहां पर 115 पोस्ट है, जोग्रफी है, जोलोजी है, हिंदी है, हिस्ट्री है, हुम साइंस ह उसके बाद IRPM, law है, library, information, science, philosophy की vacancy है, mathematics की है, ओडिया की है, physics की है, political science, psychology, संस्कृत, sociology, सभी subject आपको दिखाई दे रहे हैं, total यहां पर 1065 पदों पर vacancy निकाली गई है, और कुछ जो post है, number of post, reserve, category wise जो है, वो reserve है, आगे बढ़ते हैं, age limit यहां पर कहा है, कि minimum 21 year और 42 year यहां पर maximum, 42 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए, 21 से लेकर 42 साल तक के candidate यहां पर application form डाल सकते हैं, education qualification जैसे मैंने आप लोगों को बताया, कि BAD, BTC या CETAD यहां पर नहीं मांगा गया है, तो यहां पर कहा है, कि master degree होनी चाहिए, आपकी उस subject में जिसके लिए आप application form डालना चाहते हैं, 55 प्रतिशत अंकों के साथ में, और यहां पर schedule cast, यानि SC, ST, PWD जो candidate हैं, उनके लिए कहा है, कि 50 प्रतिशत marks जो है, वो आप लोगों के master degree में होने चाहिए, ठीक है, बाकी जो general category है, उसके लिए 55% marks चाहिए, तो अभी देख लेते है वेकेंसी जो है, वो कहां से आई है, तो यह देखिए, वेकेंसी जो है, State Selection Board, Higher Education Department, Government of Odisha, भूवनेसवर से यह वेकेंसी आई है, काफी अच्छी वेकेंसी है, पर्मानेंट पोस्ट है, सैलरी काफी अच्छी जो है, आप लोगों को मिलने वाली है, यह वेकेंसी जो है, निक पर्मानेंट पोस्ट है, यह अच्छी सैलरी आप लोगों को यहां मिलने वाली है, पर्मानेंट पोस्ट रहने वाली है, पर्मानेंट पोस्ट रहने वाला है, तो यहां पर आप लोगों का रिटन टेस्ट होगा, करियर होगा, और आपका वायवा होगा, ठीक है, तो लेक् एक्जामिनेशन बालासोर, ब्रहमपुर, भुवनेश्वर, बॉलांगीर, कटक, जैपुर, संपलपुर्जॉन ये रहेगा आपका एक्जामिनेशन सेंटर एप्लिकेशन फीज जो है वो जनल कैटेगरी की 500 रुपीज जो है लगने वाली है बाकी जो यहाँ पर रिजर्फ कैटेगरी है SC, ST, PWD तो इनकी जो लगेगी 200 रुपे The application fee may be deposited online in the following account तो online आप लोगों को यहाँ जमा कराना है account यहाँ पर current account number दिया है State Bank of India, Government, Treasury, Branch, Bovnesia और यह दिया है IFSC Code ठीक है Next जो है यहाँ पर हर step को आप पढ़ेंगे उसके बाद ही application करेंगे यहाँ पर नीचे दिया हुआ है कैसे जो है वो application आप लोगों को करना है How to apply Apply कैसे करेंगे, आप application form कैसे बरेंगे सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर online application करने के लिए इसकी official जो website है इस पर जाना होगा ssbodisa.ac.in तो यह इसकी main website है State Selection Board Higher Education Department Government of Odisha तो यहाँ पर आप लोगों को बिल्कुल नजर आ जाएगा एक तो आपको running में ही दिखाई दे रहा application for recruitment of lecturer in non-government added to college of Odisha अभी सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि ना तो यहाँ BAD, BTC, CETED कुछ भी नहीं मांगा जा रहा है बस आपकी master degree जो है तो application for recruitment of lecturer in non-government added to college of Odisha तो यहाँ पर तो आप लोगों को application form मिलेगा next जो है वो आप लोगों का यहाँ पर advertisement आपको complete मिल जाएगी ठीक है तो आप लोगों को बिल्कुल यहीं पर मिल जाएगा तो आप application करिएगा यदि आप लोगों को यहाँ पर सही लगता है interested है आप आपकी qualification है आप जा सकते हैं exam देने के लिए permanent post रहने वाली है